एसने में चलते चलते गाली गुरुनाते हैं कि मैं देख लूगा उसको तुम क्या देख पाओगे? घर तक नहीं पोचे तब तब ऊपर चले हैं क्या देख पाओगे? हे मीत्र, इसे चलते-चलते, कुछ नहीं कर सकते हो, कमसे कम भगवान का नाम ही लेते जाओ, जो सत्वू से मिलना तब लड़ लेना, लेकिन पहले से क्यों लड़ रहे हो, ओ, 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 अश्यर्म, जो तुमारे सामने सत्वू है नहीं है, वो अपने घर में भगवान की भक्ति कर रहा है और तुम राश्टे में सोच आँ हो मैं उसका ऐसा करने वाला हो और मालूम चला एक बान का धक्का लगा अरहं तो उपर चला गया बवार से कहना पर तो उपर चला गया पर कसाय करना उपर जाएगा कव तो निचे गया किम अनुद्ध बिना प्रोजन के भाषन करना, बिना प्रोजन के चिंतुं करना, बिना प्रोजन के क्रिया करना, जिस क्रिया में पुन्निकार नहीत नहो, वे सारी क्रिया अनर्थ है, ओ आज सर बिटा छोटू ऐसे लोग मिल जाएंगे, गर्में बैठे बैठे, गर्में बैठे, बैठे, यानि पत्ति खेल रहे मिल जाएंगे लेकिन तीर तंकर के घरज़त के फेरी में नहीं चल पाएंगे कुछ इतना पुन्ने ही वी यह इनसे लोग मिल जाएंगे, अभी आप जाकि आओ बहुँकों से बातें बत्यार होंगे सु रहंगे उम्रें होंगे वहा कमर्व दर्द नहीं करती तियैं गर्मी नहीं लगती तियैं पर अरहं तादे're के जनूस में बेही चल पाते हैं जिनको भबस में तीतंकर पांके पाद मुहिमन रह करके दिगमर मुनी करिकमन करके उनके साथ बिहार करने का अबसरों नहीं मिनेगा तो आज उनके साथ बिहार करेगा अहो भब जी आपकी भूत बुत शिमह है जब तुम्हा भगवान के बिहार में गर्मी देखोगे तो बेटा तुम बिहार कभी नहीं करोगे जबकी आपको मालूम होना चाहिए देवों को बोध हो गया है तेहुरी में बगवाल जितना के चर्मिश्च नाम है गजुरत मुश्रव हो रहा है उन्होंने पहले से ही बाईू कुमार देवों को भेज़़वने ठंडी हमा चलाओ और गयालियो बरसना नहीं बरसना नहीं बोले ठंडा भी रहे और जादा बह भी न जा कुछ तो है कुछ तो है आपको मालूम होना चाहिए तेर ठंकर के माल मूल में स्या चंदन भाई सब कुछ होता है की मनुर्थम अनर्थ क्या है इसलिए अतुल अपने चित से कह देना दुनिया में इसका प्रयोग मत करो तो पता होना चाहिए जितनी अश्राबग बेठें अधिकान सेल का सावन लगाने का त्याग नहीं है बराबर है न पर साश्त्री जी खड़े हो जा ये ते तो कहीं कदाचित सावन से इस्टनान कर रहा था और वो सावन इस्टनान कर देख गया कि संतोष भी आया है बेंतर भी आया है सोरब भी आया है तो तुरंत क्या करेगा उस सावन को छोड़ देगा कि तुरंत उठा के सावन नानिम रखेगा अब छुपाने से चेहरा क्या होता है जो है सबूलो एक सो रुपे का सावन इसको भी बीरिम भीया ये साथी त्रूंत सावन्दान में रखता और छुपा लीता और ये सबसे जगा मालूम जब जड़ता है ये यात्रा को लिख लें तब सबके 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 अंदर की बाते पता चल जाते है यात्रा में जाएं अपरे बीरिम भाई जबलपूर खापी के आयाता केता सास्त्री वो बन कर लिया कि नहीं कर लिया तब सबके पता चलता तुम कितने मान हो और ये सावन था वहां छोड़ता नहीं और भी तुम उच्छे पैस में छोड़ दिनगा तो छोटू उठा के लगा लेगा तो मेरा सावन दल्दी खर्च होगा इमां दर्स बोलो ऐसा है करने चा भाईया तुझे सरम आना चाहिए ठीक तू कर रहा है कि सो रुपे की सावन इंक लिए पया लगाए जिए इतनी और चिंत आ आहिंगा नुच्,,। रहे हैं। और इतनी चिंता है पानी में नहीं गुईया है JU unto तुझे इतनी चिंता क्यों नहीं सताती है जब गप्ई में बैड़ता है तो गप्ष जीवन भूर रहіє और तुम ही सोचता है कि मेरा जीवन व्यत में क्यों नश्क कर जाया हूं, उसको मैं रख लो अतना सावंदानी के अंदर, मेरा जीवन व्यत की इवातों में ने जाये मैं जन्वानी की इवातों में अपना जीवन बैख करूं बेविचारी हाल पुद्धी हीवें दिनके दिमाव चोटे होते हैं और मस्तिक मुख ऐसे पकले से छिपटिया जैसे जिनके माते चोटे होते हैं बुद्धी कम्योर होती है उनके सारा का सारा इसमय इसमें चला है भीया तियोरी में ऐसा हुआ, जवलपुर में ऐसा हुआ, सिलिम नमाग में ऐसा हुआ, सतना में ऐसा हुआ, कटनी में ऐसा हुआ, उस पगले से पूछो, इसे पूछ तेरे से कौन रहा है, तु तो ये वाल तेरे भीतर क्या हो रहा है? तुम समझधार है कमचे कम अपने सावन को पानी में नहीं गोलता मित्र इतनी समझधार और हो जाओ अपने बचनों को व्यर्थ के लोगों की बाता में मत गोलो बैठ जाओ सहीए न भीया तो आज से नियम हो गया क्या सावन जैसा सुरक्षित रखते हो बैस अपना जीवन भी सुरक्षित रखना जाजा व्यर्थ की बाते हों और धीरे से खिसक आना और यू के न आयू करम के निशेक मेंने समझ लिए सहीशार में मित्र सहीशार में मित्र सारी बश्तियों पैसे से खरीद के ला सकते आप लेकिन आयू के निशेकों को पैसे से नहीं खरीदा जाता है इसलिए इस साष्त्री से मत ważne नहीं समझना ज्यानियों जितनी तेory की हुआ है उन्हीक लिए नहीं के रहा हूं जितनी मंदप में स्रावक या नहीं से भी के रहा हूं है मित्र आज तेर तंकर परमिस्वर की गज़त रमुसर की तूर विला में इस बात का नियम लेके उठना कि यदि में समय से उठूँगा तो स्वान की स्वान की चेंड नहीं पकडूँगा हाथ में जिन्वाने पकडूँगा तो माना पेरूँगा कुट्टे को नहीं जो जिनके साथ रहते अंकित विटा उनके बैसे भाव बनते हैं अब विश्वास मानों आज कले लड़कों को मालूं स्वान खिलाना पिल्ला खिलाना बहुत अच्छा लगता ना तो बिचार उन्हीं जैसे खड़े हो करके समझ गया ना बांग चलते हैं मतलों जो जिनके स साथ रेता हैं उनकी बैसे संस्कार पड़ते अरे भाईयां उन्हीं के साथ रहो तो कपड़ी उतार करके खड़े होंके खाना प्रारम करो कमसे दिगंबरों की संक्या तो बढ़ेगी परहे मित्र की मनर्थम फलम जो अनर्थ जीदने किया है उसका फल क्या होता है मानसम असंगतम बुद्धी की असंगता जब जब तुमसे अशुव होता है हे मित्र जब जब किसी से अशुव होता है तो सब से पहले चित्व प्रस्ट होता है को जब जब सुव होता है चित्व प्रसंद होता है एक गजरत की फेरी नहीं है मित्य विस्वाइस रखना जितनी महुसर होते ही ये तुमारे भावों की बिसुद्धी की फेरी है महा महुसर होने से मित्य द्रिष्टी जीद भी शब में कोटाब कर लेते हैं जो कभी जिनाले नहीं जाते दो भी एक बात जिन्देव की धर्षन कर लेते हैं और इस स्वाइस रखना मित्र एक वार की धर्षन भी एक मार की मात धर्षन आपके कोटी-कोटी जन्मों की पापों का अच्छे कर देते हैं एक वार के मात्र दिर्शन एक नीवो के भूंध मात्र एक दूद में चरे जाए तो दूद पटेगा कि नहीं पटेगा एक दस्टी पर मात्मा की ही तुमारी आखों में आजाय मित्र तुमारे करम नियम से पटेंगे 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 आज ये तियोरी में महुसर बोचर रहा है विश्वास मानना ऐसा लगता है इस भूतल पर धरूर को न कोई तिर्धंकर का वियार हुआ है अनली था ऐसे प्रिसर्षपडामिया के स्राफकों के अंदर कि बन्य परवार कम हो और भक्ती में कमी नहीं है यह आप अनुबब कर रहे हो बक्ती में कमी नहीं है इस भक्ती का ही प्रवाब है कि आपको हर वर्ष एक दो वर्ष में पंचकन के महुसु करने को अवसर मिलते हैं और साध्यों की चरिया करने का अवसर मिलता है और मालू ये ऐसे गज़त के फेरी होने वाली है जवलपुर में अम्रत तिर्थ में अंकित भाई क्या प्रभु का गज़रत चला है मित्र बैसा ये दिन बैसा ये छण है और आचर भगवंत बिद्य सागर महराज तिलवाला से आशिरवाद दे रहे है आचर भगवंत बिराग सागर महराज उदेगरी खंडगरी से आशिरवाद दे रहे है मिट्र बिद्धा मन्य दिली में बैठे आसिराइब सोच रहे हैं और बर्दवान सागर्जी करनाटा क Type-neam बैठे सोच रहे हैं वो तो मेरे से एक बात की रहते बताऊं किया अपको बता दो तो कोई पाप नहीं पड़ता पकका बताऊं पकप बर्दवाई सागर जी मेरे शिवोले धोण गरी में क्या विशुदी सागर जी आप दिगरुजे करने के लिए निकले हो जहां देको गजरती गजरत चर रहे है और पंचकां पंचावा हो रहे है मैंने का सोमी में क्या बता हूँ मेरे जीवन में आतर विद्याचावर महराज ने उन्नी सो लब्वे में ऐसा आश्री बात दिया था धूलेक की बेटा इतनी चोटी उम्र में तुमने दिख्चे लेली मैंने का गुरोजी देर होगी उन्हें अभी देर होगी उन्हें क्या चाहते हो बस मैं कुछ नहीं चाहता हूँ मेरे जीवन में प्रभाबना हो ना हो पर अप्रभाबना ना हो तो भूच प्रभाबनों ने उत्तर दिया भिष्य भी सागर दुष्य भी सागर जीवन में मोपच तो मिलेगा नियास समय आएगा जब लेकिन दो बातों से दूर रहना एक स्री जी से स्री जी से निए स्री से ओर देविंद सागर वहां थे भड़े हुए थे उन्होंने क्या हो ना स्री से दूर रहना और स्री मतियों से दूर रहना चो मैंने का गुरू दी पहले से मरे नियम था आज और पक्का है ओ बुले वेटा स्री और स्री मतियों दूर रहोगे तो स्री जी हर्समा तेरे साथ रहेंगे आचा विरारिक सागर ने कहा ग्यानी तुच्छा कुंदलपुर में बोले ग्यानी आ गए ने का सोमी आ गए मुझे ऐसा लगा जब विशुद्ध सब्रसागर आच्छा स्री मेरे से भोले जीवन में पहली बाई विराक सागरी भोले क्यों भगवान आत्मा आ गए मैंने का मैं यही सुनना चाहता है विशुद्ध सागर तुम निश्ण होने वाला है भगवान आत्मा तरीकालिक है पुनी का भगवान आत्मा आ गए तो मुझे आनंद आ जा है ग्यानी है ग्यानी जहां देश के महमनीशी आचरों के आसिरबाद हो और तीर थनका अजजिता स्वामी की की चमनिस्जर हो वहां के भेरी आनंद मैं ही होने बाली तुम चिंता मत करो और ये मालूम यहां की साथ भेरिया ने साथ मी भेरी और होने की भी चिंता ने की भी because मैं समझता है तो मुझे ने थोड़ी देड़ अहो और महलूम, जब हो रहता अम्रद्धाम तिरत का पंच्छन ये वो था तेओरी का मंगलाचन, और ये तेओरी का पंच्छन क्यानी चिंता मत कर गोर्ज हमार पंच्छन का मंगलाचन है, आचर वर्दमां सागर भूले, भूले क्या करती है सब, मैंने का गुरुजी एक ब पिराङर सागर महराजजी एक दिन क्या हुआ, ये देविरिन साह pensar को जरूर पता होगा, और विद्यानंद महराजजी अडिल्ली में बिराेजते हैं, उनकी दिक्षअ गुरू आचर मावीरकृती महराजज मुने दिख्चा के गुरु देश वूशन है लेकिन छुलक दिख्चा के गुरु आचर महावीर किर्थी महाराज जी है उनका नाम था छुलक पारश्य है आचर महावीर किर्थी महाराज जी के पास एक बक्ति किसी बात की बात बोल ली गया पुली आचर विद्यनन माराज जी की सिकाथ करना मुझे आपसे आचर मावी किर्थी माराज बोले शुबर सागर बेटा तो उसकी क्या सिकाथ करता है उसको मेने उस महूर्त में दिच्चा दिये जो महूर्त 27 वर्स में एक बार आता है और एक मार दिगंबर प्रंपरा में पहले ऐसा मुझे था जिसको लाज़ारों लोग एक सा सुनते थे उनका नाम आचर विद्यनन सारे इसमें इसके पहले टीवी में कोई मुझे नहीं दिखता था मातर विद्यनन दिखते थे बेटा अंकित इसको पूसम भुजर्गों से जब भी विद्येश में मुझे का नाम की बात होती थी तो मातर विद्यनन और उन्होंने कास्मिर से कन्या कुमार तक बियार करने वाला मुझे कोई है तो उसका नाम है विद्यनन क्यानियो हर विद्यका अपना अपना छेत्र है हर विद्यका अपना अपना छेत्र है तो मैंने आचरवर्दमान साह महरे से खा गोरु जी एक बात मेरी समय में नहीं आ रही है क्या मालूम इस प्रत्री पर अत्वा आचरी विराग सागर ने कौन से मूर्त में दिप्चा दिये जब से में प्रत्रम दिन संगिसे बारों ने भेजा था तो गजरत के नाम से भेजा था और गजरत के नाम से में संगिसे गया था तब से आग तक एक रत पूरा होता दूसरा खरत खड़ा हो जाता है इसलिए ग्यानियों ये लियोग है और दूसरी बात यह है आतर योवल सावर महाराद अपनी विदाई की अंतिम बेला में बेटा अंकित मेरे से एक बात बोल के गए थे क्या पंड्ला में जब उनका महुसफ था देविन साथ आप आए थी क्या मित्र उसमें आप मुझे कहां देखते थे सबके दिन एक से कहां होते हैं मैंने आपको देखा था आए थे आए थे ना मालूम पर आपको मैंने देखा था बड़े-बड़े महरादों के पास खड़े हो थे उपाद्य वहर शागर महराज आचरी विमन सागर महराज विरांक सा ये बड़े-बड़े मुनी आचार थे, इनके पास खड़े थे, वो छोटे से मुनी को कौन देखता है, वो देखने की आख मात बिमल साइब पास थे, दूसरे पास नहीं है, पचासों उनिजाज थे, अनेक आरकायत युजर, और मालू हज़ारों स्रावक थे, परना की घटना है, ये मातमा जी आचर महाराज के बगल में खड़े थे, इन्होंने मुझे नहीं देखा, पर उन्तु में दूर खड़ाता दूर, आचर बिमल साइब महाराज बोले बिलाक अकसागर से, क्यों, तुम्हारा छोटा मुझे का है, ओ, मैंने के, ओ, इस भीड में आपको किसी की याद नहीं आई, मैंने का, भागवान जरूर के लाया, कि आप जैसा आचर के रहे तुम्हारा छोटा मुझे को उन्हें दूर खड़ाता, कौन दुर खड़ाता, कौन अपने बचड़े से को दूर कर गए, लेकन ये मित्र, ओ, व्रद आचार ने, दाउसनों कुछ, ओ, व्रद आचार ने, मेरे लिए पकड़ करके, अपने बचसल से लगा लिया, ओ, मैंने का, गुरू जी आश्रिवाद दो, ओ, बोले, बेटा, तु क्यों आश्रिवाद मान आगम में लेखा है, मुनियों के वचन जूटे नहीं होते, प्रसांत, मुनियों के वचन जूटे नहीं होते, जब भी कोई टेंसर होता ना, तो मैं इस्वाद सोच रहता हूँ, आचर बिमल साइक सब जूटे हो ये नहीं सकते, नियम से अच्छा होने वाला होगा, पुन है तो, क्या हो गया, अरे पंड़ जी मेरे पास एक ग्रंते समय सार उसका नाम है, उसमें सोने बनाने की बिदी लिखे हुए, और निर्मल निरसतना को बेटा बेटा सुब्रसागर, बो तो यहीं सोच रहे महाराज जी, हमारे पेताजी ने इतने दिन से सब कुछ पूरी बिदी लिखे हुए है समय सार जी में, और पूरी बिदी लिखे हुए है, इस पस लिखा इसे सोना बनता है, मालुमी तेयोरी के लिए क्या सोच रहे हैं, शिलिमना मालुमी बोले महाराजी, आप तो जल्दी बता दो, मैं भी एक गज़ा चलवा लूँगा, मित्र स पहराज बहुत कडिन होता है, सम माता नहीं बना पाती है, छुपके बनाना परता, पर बनते कि नहीं, बनते ना, परंतु सब के हास से, एक पकवान जैसी सामग्री हर माता के हास से नहीं बनती है, जिसके हास से नहीं बनती हुए हुए मेरी बिसुद्धी में कमी है, हे मित सामग्री बता दी फिर दीरे से कहते हैं इन सामग्रियों के मिश्रन से हस्तनी का मूत्र शिंदूर नांगपणी आधी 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 इन सामग्रियों के मिलाने से मन दोगनी पर दोगने से सोना बनता है लेकिन पुन्न होता है ता एक सद्जन भिंडे में बेट गए सोना बनाने लिए डाक्टर साथ बेक कढाईच रखके बेट गए वो मालूम चला कि कढाईच में हाग लग गई बिचारे बस गए नहीं तो बे साथ में चले जाते इसलिए ग्यानियों हर वस्तों के प्राप्ति पूरिसार तो तुम्हारा साथ में होना चाहिए पर सपलता तभी मिलेगी जब भाग तुम्हारा साथ देगा इसलिए प्रेजीवन में इस बात को समल समल के शुनना और आज तेर थिंकर वगवान के इस माह मौसब के अब से पर एक नियम जरूर इस बात का लेकर जाना कि अब मैं आज से स्वान की चैन नहीं पकुलूँगा जिन्वानी के जिन्वानी के जिन्वानी के प्रस्मों को पल्टूँगा कितनी लोग नियम ले रहें साल में बरस में एक बार एक गरंत पूरा कर लेंगे कितने लोग नियम नहीं ले सकते हाथ उपर करो कितने लोग नियम ले रहें कि एक जंद पूरा कर लूँगा मैं पढ़ करके माता हो बस मेरा काम पूरा हो गया जिसने जिन्मानी का नियम ले लिया गज़र सफल हो गया स्वाध्य करोगे ना तो त्यागी बनाणा नहीं पड़ेंगे तुम त्यागी बन जाओगे जितने जीव स्वाध्य करेंगे अंदर से पढ़ेंगे अध्यन करेंगे चिंतन करेंगे मनन करेंगे एक बाद सोचना पड़ेगा किम उपादे यम किम है यम क्या है यह है क्या उपादे है इसका बोद मा जिन्वाने के पाद गुल नहीं होता है इस वे मित्र आपने जिस महुशों को पूर्ता की ओर ले गए हो सबी इंद्रानी हो गलिए और नगर क जैन समाच की नहीं अन्व नागर को भी मंगल आशी सेश बात का कि इस वर्श के पंजकाट में मालूम भी है सारी की सारी समाच जैन हो चुकी है यहां की मन्यक में पूरे होई बैठे मिलतें आपको और मालूम प्रवचन की इंतियारी करते हैं कि कब प्रवचन प्रारम हो आपाई साम को साम को कुछ बच्चे मेरे पास मोचे बुले महराजी बीच का मायक बंद हो गया था तो दसपचाश फोन आगए गाउवालों के माता बेनों जो यहां नहीं आपाई थी बहुत बहुत प्रबचन नहीं सुन पाई आज तो पाप पड़े बुले क्यों मायक अनंद होना ही है बस यह समाल के रखना साहस्त्री सारे विवाओं से बोल के रखना जो अखंडता एक ताप आप बना के रखे हो इसको मित्र जीवन की अंतिम स्वास तक बना के रखना वो ब्रद्द पंडियों टेक्चन जैसे लोग रो के ना जाएं मुश्का के जाएं कि हमारी समाज आंगे भी ऐसी चलेगी मालूम यहां के चंदपरो स्वामी का मंगलाचरन और घोर जामर में कितने फिटके भगवान भीया 31 फिटके भगवान बहुली स्वामी की प्राण प्रतिष्टा होने वाली है अब मालूम यहां कि स्रावब क्या सोच रहे देविन साथ इतने भगवान क्यों बना रहे हो अरे इतने उची उची जब अपन भगवान बना के जाएंगे ना तभी तु सिद्धे स्रावब इतने उचे पहुच पाएंगे पैंतानिस फिट ग्यानियो पर बिकल्प मत करो साथ इतना मत करो ना पैंतानिस जितने सही तेरे भगवान भी यहां बिरादमान हो जाएंगे बैटजा बगवान तेर्थंकर जिनिश्र की रत यात्रा में रत पत पर कोई गंदगी न रहे आएंगे मालूम इसलिए देखो पंडाल में कुछ नहीं हो रहा है और पूरे गजद पत पर बायुदेव भूम रहे हैं देखो आप यहीं से देखो पूरे रत पर बायुदे भूम रहे हैं कोई कच्रा नहीं है तीन लोग के नात के सपाई अरे कोई दूसरे से नहीं करा नहीं है देवचा के श्यूम कर रहे हैं इसलिए घ्यानियू अपने जीवन में आँ सुबह ही सारे आचारों को पूरे प्रणाम किया और यह ध्यान रखना यह तुम भूल कर लेते हो गुरु जी हाथ उठाएं तब आशिरवाद मिले और यह तुम पता होना चाहिए बे ध्यान में लीने और हमने प्रणाम किया है तो उनकी भी गदिया गुदगदाती है तुम भूल गई क्या अप अपने जब छोटेते तो नानी क्या बोलती थी दादी क्या बोलती थी बेटा गदिया गुदगदा रही है ना तो को याद कर रहा है जब सामन आदमी याद करे तो नानी की और दादी की गदिया तो नहीं ही गुद्गजाएगरी इसलिए अपन तो घुष रहते हैं हम याद करते हैं उन्हीं योगियों को तो उन्हीं कुम सोचना पड़ता है कैसा बजर का जीवे जान जान कर गुद्गुदवा लेता है और आशिरवाद लेता है सारी वित्ते में आपको खुल के दे रहा हूँ तुम लोग ले सको तुम्हारा काम है देख भाई छोटे में दिविन साब मुझे बोल दिया वो भैस का दूद लगा के आओ उनके बापरे भैस का दूद लगा के आओ वो भिंडी की भैस है एक एक भैस बड़ी बाल्टी भरत मैंने का चिंता मत करो जरू लगा किया हूँगा एक बाध दूद लगा उए और सहा मैं बैठ गिया वो भसाना परता नहां बाल्टी को अब इतनी यह बाल्टी भर गई अब कहांसे भसा हूँगा इन o नहीं प्यार नहीं पहल रख लिया मैंने का यदी भाग हो गा तो इ तो इसका दूद उसमें जाएगा। उस भैंस ने एक पिरनीट आया। और मालूम उसको दीरे दीरे सहलाते रहे सहलाते रहे। उसने पूरे बाल्टी लबा लब भर दी। मैं पूरा आगम सिग्या उसी दिन। मतलब भैंस के चार थनों को मैंने ऐसे सहलाया। उसने बाल्टी भर दी। तो जिन्वाली के चार थनों को सहलाओ। गुरुगों को सहलाओ। अपने आप आशिरवाल भरता है। अपने आप जिन्वाली मस्तन गुश जाती है। सहला ना सीखो। सहला ना सीखो। सब पिकल जाते हैं। सहला न सीखो बैया बावाजू विराजमान हो गए रत में चलो अब है मित्र तीर लोग के नाथ जब कभी चानदनपुर के महावीर की रत्यात्रा निकलती थी वहाँ गूजर मेना शारे सातों जाती की लोग वहाँ मेरे मित्र क्या महावीर जनती होती महावीर जी की आज मित्र होई द्रश्च तीओरी में दिखाई दे रहा है चार और इस समाज के भीड मत कहना भक्तों की उपस्तिती है भीड नहीं है भीड तो हुआ जाती बता से मांगने के लिए भीड नहीं है मेरे मित्र कोई मित्र के तेल की भीड नहीं है अरंत की जिनवानी और तीर तंकर अरंत की यात्रा में जा रहे हैं ये लोग यहाँ जलूस में जाएंगे उनकी जरूर शिवी यात्रा निकलेगी और जो घर में बैठ जाते हैं कुछ लोग अभी दूप दूप कह करके यहां पंडप में भगके आने वाले गुन्नू यहसे लोग ये लोग क्या जाएंगे भाई बेन की सादी में तुम नाटक करके नाच सकते हो गाड़ियों में घूम सकते हो तीन लोग की नाटकी यात्रा में तुमका गर्मी लग रही है अरे धिकारो साद में रख की गर्मी को देख जा करके इसलिए है मित्र कितनी गर्मी पढ़े भगवाएं की फेरी करना फेरी करना और यह मालूम यह साद फेरे में तुम ठकने लग गए तो फिर केना सास्त्री वहाँ साद फेरं क्यो थेका था जब थेरे साद फेरे पढ़ रहे थे वो पटना नहीं है पटना चला जा या क्या सन्तो-बटना क्या नहीं संदू में क्या करा हु हमार साह भूसलिम ना बाद यहां तुम तनक में धकने लगती हो बिसात फेरे पढ़ रहे तब कहें ठक गए थे, तब ठक गए होते तो बेटा, यहा ना मिलते, और कहीं होते, जाओ जीवन में, सात्मी फेरी, तक मालूम, छट्मी फेरी तक नारी आगे रहती है, इस सात्मी फेरी क्यों पर रही है रत की, तुम्हें समझाने पर रही है, सात साथमी फेरी के पहले Dios tuk माताँ कून हमें रहता है ह insurance है बिटिया रहती न पिर तुमहेस साथमी फेरी फेरी ऑम पीछे क्यों हो जाती पता ही है क्यों हो जाते पीछे है बोले ऑदियानी इस्त्री कितनी पांप करें छटे में रख के नीचे नीच आएगी इसलिए इस साथमी नरख से बचना चाहते हो तो साथों फेरियों को मुष्का के फेरो वो साथ परमिस्तान की प्राप्ती का लक्ष बनाओ वो मांसेट मनाओ से मुक्ती पाओ यही अनर्थ दंड़ के फलक से बचना चाहते हो तो मित्र आज से गुमना घामना बंद करो जिनालों की बंदना प्रारम करो इससे करम के नर जाओगी आत्मा शुभाबं परिभाव भिन्दम आत्मा सुभाबं परिभाव आत्म को सुभाव परवात्म का से अत्तिन बिन्दगन मावीर सोमे की